2024 लोकसभा चुनाव करीब है, ऐसे में जनता के मन में काफ़ी सवाल चल रहे हैं। इन सवालों के मद्देनज़र हमारे साथ बात करने के लिए वरिष्ठ पत्रकार सुरेश बहादुर सिंह जी मौजूद हैं। सर, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सर, अगर हम बात करें पिछले लोकसभा चुनाव की तो अखिलेश यादव की हम बात करते हैं, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव पिछली बार आजमगढ़ से चुनाव लड़े थे, फिर विधानसभा का चुनाव आया, उन्होंने चुनाव लड़ा और नेता प्रतिपक्ष होने का फैसला करा, उन्होंने सांसदी छोड़ी, जिसके बाद भाजपा के हाथों में आजमगढ़ की सीट चली गई, निरहुआ वहां से जीत गए। तो अब सवाल ये उठता है कि लोगों के मन में सवाल है कि इस बार अखिलेश यादव नेता प्रतिपक्ष रहेंगे उत्तर प्रदेश में या सांसदी लड़ेंगे?
देखिए, 2024 का लोकसभा चुनाव सभी राजनीतिक दलों के लिए महत्वपूर्ण है। खासकर उत्तर प्रदेश पर सबकी नज़र है। उत्तर प्रदेश में लोकसभा की 80 सीटें हैं। अधिकांश दल, सारे दल, चाहे पक्ष सत्ता पक्ष हो चाहे विपक्ष हो, वो चाहेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा सीटों पर अपना कब्जा कायम करें। और जब तक आपका यूपी मजबूत नहीं होगा, किसी भी राष्ट्रीय दल का जब तक यूपी बहुत मजबूत नहीं होगा, तब तक दिल्ली में केंद्र में सत्ता हासिल करना बड़ा मुश्किल काम होता है। अब देखिए, पिछले दोनों चुनाव से, तीनों चुनाव से भारतीय जनता पार्टी लगातार उत्तर प्रदेश पर ही निगाह गड़ाए हुई है और उत्तर प्रदेश में ही ऐसी उन्होंने रणनीति अपनाई, उसी की वजह से उनको सत्ता में काबिज हो गए वो दिल्ली में। अखिलेश यादव भी अच्छी तरह जानते हैं कि जब तक हमें यूपी में अपनी खोई हुई प्रतिष्ठा नहीं मिलेगी या जितनी सीटें पिछली बार जीतने में सफल हुए थे उतनी नहीं जीतेंगे, तो निश्चित रूप से संभव नहीं होगा विपक्षी दलों का केंद्र में सरकार बनाना। लेकिन कभी भी अगर योद्धा जब कोई मैदान में जाता है योद्धा, तो योद्धा का जो सेनापति होता है युद्ध का, उस सेनापति को फ्रंट पर आगे चुनाव लड़ना पड़ता है। तो हमेशा से, चाहे आप मोदी जी को देख लीजिए, मोदी जी हमेशा विपक्षियों पर हमलावर रहे और यही कारण रहा कि उसकी हमलावर राजनीति उनकी सफलता का कारण बनी है। तो अखिलेश यादव को भी अभी पूरी समाजवादी पार्टी निश्चित रूप से उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी ही भारतीय जनता पार्टी को चुनौती देने में सक्षम है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और अगर विपक्षी दलों की एकता हो गई तो जाहिर सी बात है कि भाजपा जनता पार्टी के सामने कड़ी चुनौती पेश करेंगे। अखिलेश यादव इसको अच्छी तरह से जानते हैं, इसलिए वो जानते हैं कि जब तक हमें अपने कार्यकर्ताओं का मनोबल बढ़ाना है, हमारी शक्ति दुगनी करनी है, तो हमें निश्चित रूप पर भारतीय जनता पार्टी से फ्रंट पर आकर लड़ाई लड़नी पड़ेगी। इसलिए अखिलेश फ्रंट पर लड़ेंगे और मुझे पूरा विश्वास है कि अखिलेश अभी जब तक विधानसभा चुनाव हुई, लोकसभा चुनाव होते हैं, लोकसभा चुनाव होते तक तो नेता प्रतिपक्ष हुए ही, उसके बावजूद भी वो निश्चित रूप से उत्तर प्रदेश से लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे।
सर, लेकिन लोगों के अंदर में एक सवाल ये भी है कि पिछली बार की तरह फिर वो अगर सांसदी छोड़ेंगे तो समाजवादी की जीती हुई सीट जो है वो भाजपा के हाथों में जा सकती है।
राजनीति में कभी भी भविष्यवाणी करना बहुत उचित नहीं होता है। जनता क्या सोचेगी क्या नहीं सोचेगी, ये अवसर बताता है और अवसर के अनुरूप ही जनता अपना व्यवहार करती है। पिछली बार जो इस परिस्थितियाँ थी आपने देखा होगा, हमारी जनता यही कहने लगी कि सांसद होते हुए भी अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश से क्यों लड़े? फिर उत्तर प्रदेश अखिलेश यादव लड़ गए तो वो नेता प्रतिपक्ष होंगे कि नहीं होंगे, फिर लोकसभा में चले जाएंगे कि नहीं चले जाएंगे। लेकिन अखिलेश यादव ने वही चुना जो उनका कार्यकर्ता चाहता था। अखिलेश यादव का कार्यकर्ताओं का निश्चित रूप से मनोबल गिरा चुनाव के परिणाम आने के बाद, इसीलिए अखिलेश यादव ने नेता प्रतिपक्ष की चुनौती स्वीकार की और सांसदी से इस्तीफा दिया, क्योंकि लोगों को पता था कि भारतीय जनता पार्टी को प्रचंड बहुमत है, तो हो सकता है विधानसभा में अखिलेश यादव, उनकी पार्टी के अन्य नेता उनका सामना न कर पाएं। इसलिए अखिलेश यादव ने उस चुनौती को स्वीकार करते हुए नेता प्रतिपक्ष पद का स्वीकार किया। और यही नहीं, विधानसभा सत्र के दौरान नेता प्रतिपक्ष के रूप में उनका निश्चित रूप से कार्यकाल प्रशंसनीय रहा भी है। और यही स्थिति अगर लोकसभा के चुनाव के बाद आती है तो निश्चित रूप से अखिलेश यादव वही करेंगे जो उनके कार्यकर्ता कहेंगे, उनके विधायक कहेंगे, जो उनके सांसद कहेंगे।
और पॉजिटिव वे में अगर हम बात करें सर, अगर India गठबंधन और समाजवादी पार्टी का तालमेल अच्छा हो और पॉजिटिव रिजल्ट आते हैं तो अखिलेश यादव, समाजवादी पार्टी के कुछ नेता कह रहे हैं वो प्रधानमंत्री बनने चाहिए। आपकी नज़र में क्या होना चाहिए अगर India गठबंधन जीतता है तो अखिलेश यादव कहाँ पे अपने आप को देखेंगे?
देखिए, राजनीति में if and but की कोई जगह नहीं होती। कभी भी राष्ट्रीय स्तर पर छोटे मोटे दलों या कहिए क्षेत्रीय दलों को उतनी भी बड़ी प्राथमिकता नहीं दी जा सकती। सन 89 का आप समीकरण छोड़ दीजिए, जहां गुजराल साहब हो गए, देवगौड़ा साहब भी हो गए थे और मुलायम सिंह भी प्रचंड दावेदार थे। लेकिन अगर मेरा जहां तक मानना है, अगर केंद्र में सरकार होती है और विपक्षी गठबंधन की सरकार होगी तो निश्चित रूप से वहां तो भारतीय कांग्रेस का ही पलड़ा भारी रहेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया सर।
धन्यवाद।
हमारे साथ बात करने के लिए वरिष्ठ पत्रकार सुरेश बहादुर सिंह थे, जिन्होंने बताया कि किस तरीके से अखिलेश यादव इस लोकसभा चुनाव में एक अहम भूमिका निभा सकते हैं। Jan Sandesh Times के लिए कैमरा पर्सन निशान खान के साथ आकिब मिराज खान, लखनऊ।